दोस्तों, पूरे दो साल बाद चीन अपनी सेना को गोगरा हॉट स्प्रिंग इलाके से वापस बुलाने को राजी हो गया है। आपको बता दें कि गलवान वैली हिंसा के बाद भारत और चीन दोनों ही तरफ से इस इलाके में बहुत बड़ा सैन्य जमावड़ा किया गया था, लेकिन अब दोनों ही देश अपनी सेनाओं को वापस बुला रहे हैं। कई जानकारों की तरफ से कहा जा रहा है कि ये भारत की बहुत बड़ी जीत है, लेकिन मेरी समझ से ये चीन की एक चाल है, क्योंकि चीन ने पिछले कुछ महीनों से ताइवान को घेर कर रखा है और वो उस पर किसी भी वक्त अटैक कर सकता है। अगर चीन ने ऐसा किया तो जापान, अमेरिका ताइवान के सपोर्ट में आ सकते हैं और अगर भारत के साथ उसका कॉन्फ्लिक्ट बना रहता तो उसको डर था कि भारत मौका देखकर चीन पर हमला कर सकता है। चीन ने टू फ्रंट वॉर के डर से ऐसा किया है। इसके अलावा चीन को ताइवान, अमेरिका और जापान को रोकने के लिए उस इलाके में बहुत बड़े सैन्य बल की आवश्यकता होगी। भारत से समझौता कर वह अपनी आर्मी लद्दाख से पूर्वोत्तर चीन में भेज सकता है, लेकिन भारत को चीन के इस जाल में नहीं फंसना है, क्योंकि अगर उसने ताइवान पर कब्जा कर लिया तो अगला नंबर भारत का होगा। दोस्तों, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।